काफ़ी सारे लोग कंफ्यूजन में है कि हमारी बेबी गर्ल हुई है या बेबी बॉय हुआ है करके। काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं, आप बताओ बेबी गर्ल हुई है या बेबी बॉय हुआ है करके। तो आज की इस वीडियो में मैं वो कंफ्यूजन दूर करने वाली हूँ। काफ़ी सारे ब्लॉगरों ने तो ना आगे से थंबनेल और टाइटल में हिन्नू का क्या रखा है, बेबी बॉय या बेबी गर्ल लिखा है। और मैं सोच रही हूँ इनको कैसे पता चला, मैं उनकी वीडियो देख रही हूँ लेकिन अंदर वहाँ पता नहीं चल रखा है। सभी लोग कन्फ्यूजन में है, तो इस कन्फ्यूजन को दूर करते हैं।
तो गाइस सामने वाली पहाड़ी पे देखो कितनी बर्फबारी आई है, बहुत मस्त लग रहा है। कैमरे उतना जूम है नहीं, बट फिर भी आप देखो।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ कि सभी लोग बढ़िया होंगे और मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। तो चलिए जी आज की वीडियो की शुरुआत भी कर लेते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी बड़े लोगों को मेरा प्यार भरा पैलाग और छोटू को मेरा ढेर सारा प्यार। आज की वीडियो की शुरुआत हो रही है काफ़ी टाइम बाद अपने गाँव से। और गाँव के मौसम की बात की जाए तो यहाँ पर मौसम ना काफ़ी ज़्यादा ठंडा वाला हो रखा है। मॉर्निंग से ही यहाँ पर बारिश वाला मौसम हो गया था और अभी भी ना बारिश कंटिन्यू है। और सामने वाली पहाड़ी पर तो ना बर्फबारी भी हुई थी, लेकिन अभी बादल लगने की वजह से वो बर्फबारी नहीं दिख रही है। तो काफ़ी टाइम बाद आज मैं गांव से व्लॉग की स्टार्टिंग कर रही हूँ, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है अपने घर से व्लॉग स्टार्ट करने में। इतने दिनों हम लोग हल्द्वानी में रुके, वहाँ भी हमारे दिन काफ़ी अच्छे गए और जाते टाइम हम लोग टेंशन के साथ गए थे, आप लोगों को पता ही है। और आते टाइम ना खुशखबरी के साथ आए, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और घर में ना मेरा टाइम स्पेंड ना बेबी के साथ ही हो रहा है। जो मेरे साथ पहले से जुड़ रखे हैं उन लोगों को पता ही है, जब तक नामकरण नहीं होता है तब तक हमें एक रूम पर रहना पड़ता है और हम लोग टच वगैरह नहीं कर सकते। देवरानी जी के टाइम पर मैंने आप लोगों को बता रखा है, तो अभी ना वही कंडीशन मेरे साथ भी चल रही। मेरा खाना पीना रहना सब एक ही कमरे में हो रहा है और बाहर भी ना मैं कभी कभी आ रही हूँ जब मतलब कुछ काम है, वरना ना बाहर भी नहीं आ रही हूँ। और बाहर ना आज तो काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो रहा है और घर में ना मतलब ब्लॉग क्या बनाऊँ समझ में नहीं आ रहा है, एक ही रूम पे रहना है तो मतलब क्या बनाऊँ क्या नहीं बनाऊँ करके कुछ समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, मुझे ढेर सारी बधाइयाँ दे रहे थे, तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। काफ़ी सारे लोग कन्फ्यूजन में है कि हमारी बेबी गर्ल हुई है या बेबी बॉय हुआ है करके, काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं, आप बताओ बेबी गर्ल हुई है या बेबी बॉय हुआ है करके। तो आज की इस वीडियो में मैं वो कन्फ्यूजन दूर करने वाली हूँ और ना रिवील करने वाली हूँ कि हमारा बेबी बॉय हुआ है या बेबी गर्ल हुई है करके। और काफ़ी लोगों ने तो ना अंदाजे से लगा भी लिया है कि इनकी बेबी गर्ल हुई है और काफ़ी लोग अंदाजे से बोल रहे हैं बेबी बॉय हुआ है करके। मतलब ना कमेंट में भी लोगों का झगड़ा टाइप का हो रखा है, कोई बेबी गर्ल है करके कर रहे तो उसके नीचे बहुत सारे लोगों ने रिप्लाई कर रखा है नहीं बेबी बॉय हुआ है करके। और काफ़ी सारे लोग बोल रहे थे आवाज़ से लग रहा है बेबी गर्ल हुई है करके। मतलब इतना ज़्यादा कन्फ्यूजन चल रहा है ना आप लोगों में, तो मैंने सोचा इस कन्फ्यूजन को दूर कर देते हैं। तो इस वीडियो में आप लोगों का कन्फ्यूजन दूर होने वाला है। फिलहाल तो यहाँ पे ना हम लोग आग सेक रहे हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो रहा है और मम्मी पापा भी ना यहीं पे बैठे हुए हैं और यहाँ पे सेकरी में आग जला रखी है। घर आने के बाद कल परसों तो हमने ना मस्त सी धूप सेकी, यहाँ पे नहाना धोना किया और आज मौसम ठंडा है जब तो यहाँ पर आग सेक रहे हैं। बाकी पापा को कैसा लग रहा है घर आके?
लगा अपना अपना घर अच्छा ही लगता है।
हाँ।
हल्द्वानी वालों को भी अच्छा ही लग रहा है अपना अपना घर जहाँ आदमी रहता है वो अच्छा ही लगता है वो घर।
हाँ।
बारिश लगी है, हिमपात हो रहा है ऊपर डांगों में, हमने आग जला रखी है, सेकड़ी सेक रहे हैं।
हाँ।
आग सेक रहे सेकने में।
अपना आग सेक रहे, अपना टाइम निकालना है।
हाँ।
अब क्या पता कल क्या होता है, बारिश है या धूप है।
घर आने के बाद तो हम लोगों ने दो दिन ना मस्त सी धूप सेकी, नहाना धोना किया, क्योंकि हॉस्पिटल पे नहाना धोना हुआ नहीं था। और हमारे पहाड़ों में ना पाँचवें दिन में, मतलब जैसे मेरे को पाँच दिन हुए थे, बेबी को पाँच दिन, तो उस दिन भी बेबी को भी नहलाते हैं और मतलब मुझे भी नहाना पड़ता है। और अदर दिन ना फिर उसके बाद नहीं नहाना पड़ता, मतलब बीच बीच में एक एक दिन होते हैं ना मम्मी, एक पाँचवें दिन और हाँ।
सातवें दिन फिर उसके बाद सीधे दसवें आठवें नौवें दसवें रोज नहाना चाहिए वैसे तो।
उसके बाद ना हाँ।
हाँ।
तो यहाँ पे ना पहाड़ों में ठंड हो रहा है, इसलिए ना मैं डेली नहीं नहा रही हूँ, मतलब हाथ मुँह वगैरह धो रही हूँ। और बेबी को भी ना डेली नहीं नहला रहे, क्योंकि उसे ना ठंडा लग सकता है, मौसम चेंज हो रहा है, तो उसकी मालिश वगैरह हो रही है और कभी कभी नहाना धोना हो रहा है। और मम्मी को क्या अच्छा लगला?
मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है।
हाँ,
हल्द्वानी में भी अच्छा लग रहा था, बिल्कुल मेहमानदारी हो रही थी वहाँ, अच्छी तरह <laughs> खातिरदारी हो रही थी, अच्छा ही लग रहा था, कोई टेंशन नहीं, थोड़ा जरा टेंशन हो रहा था और चीज़ों का टेंशन फ्री था।
हाँ, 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 हाँ,
थोड़ा नमन की याद आ रही थी कभी कभी।
हाँ,
हम लोग सभी हमारे परिवार को बधाइयाँ दे रहे हो और हिना को बधाइयाँ दे रहे हो। आप सभी लोगों का दिल से बहुत धन्यवाद और आगे को भी ऐसे ही प्यार ऐसे ही सपोर्ट करते रहना।
हाँ।
गाइस यहाँ पे ना चाचा जी भी पहुँच चुके हैं हमारे। कैसे हो?
बहुत बढ़िया।
जो भी घर पे आ रहा हूँ उसको मिठाई खिला रहे हैं। और अभी कहाँ को घुमाई फिर रहे?
विनायक बहुत ज़्यादा।
बर्फ आई है क्या? है? तो गाइस मौसम देखो बारिश का है, तो सभी लोग इस मौसम का फ़ायदा उठा रहे हैं। हैं?
ठंडे से मरते हैं आप उठाते हैं फायदा।
<laughs> हाँ ठंड बहुत है ना।
हाँ वही मलेरिया टाइफाइड हो गया फिर उसके बाद तो
ठंडा बहुत है।
हाँ वैसे भी हॉस्पिटल स्टाफ में ही है, खुद ही अपना ट्रीटमेंट खुद ही करेंगे। क्यों है?
फायदे फायदे।
अभी तो जवान खून है, कुछ नहीं होता है यार। तो गाइस सामने वाली पहाड़ी पे देखो कितनी बर्फबारी आई है, बहुत मस्त लग रहा है। कैमरे उतना जूम है नहीं, बट फिर भी आप देखो ये बहुत अच्छा दिख रहा है। और देखो एक आध दिन तक ऐसे ही रहेगा तो फिर क्या पता जाएंगे वहाँ पे घूमने।
अभी शाम भी हो गई है और हम लोगों ने जो बाहर पर आग जलाई थी ना उसके कोयले बन चुके हैं और कोयले लेके ना मम्मी अंदर रूम पर आ चुके हैं। और अब यहाँ पर हो रही है बेबी की मालिश, यानी कि जिसे हम मसाज बोलते हैं। तो पहाड़ी, पहाड़ी में क्या बोलते हैं, सेकना बोलते हैं। तो बेबी को यहाँ पे सेका जा रहा है और वो काम कर रही है बेबी की दादी। तो दादी ना यहाँ पर मसाज कर रहे हैं। नमू का मसाज भी ना मम्मी ने किया था और अभी इसकी मसाज भी ना मम्मी कर रहे हैं, यानी कि मतलब टोटल मिला के हमसे ज़्यादा ना मम्मी का काम बढ़ रखा है, क्योंकि मम्मी हमें सिखा रही है। और अभी ना मालिश वगैरह करने में मुझे डर भी लग रही है, क्योंकि इसके छोटे छोटे हाथ पाँव है ना, तो थोड़ा सा डर लग रहा है। तो यहाँ पे ना बेबी की मसाज चल रही है मस्त करके। बाकी देवरानी जी लोग खाना बना रहे हैं और देवर जी नमन के साथ हैं। चलिए जी अब मैं आप लोगों को भी ना रिवील कर देती हूँ कि हमारा बेबी बॉय हुआ है या बेबी गर्ल। ज़्यादा सस्पेंस नहीं रखते हैं, क्योंकि उसके बाद ना आप लोगों को भी वीडियो पसंद नहीं आएगी और आप वीडियो बड़ा बड़ा के देखोगे कि इसका हुआ क्या है या हुई क्या है करके।
तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। और काफ़ी सारे लोग तो मेरे वीडियोस में कमेंट करके मुझे बधाइयाँ दे रहे हैं, बेबी को आशीर्वाद दे रहे हैं। काफ़ी सारे लोग ना पर्सनली वीडियो बना के, मतलब जितने भी ब्लॉगर हैं वो मुझे बधाइयाँ दे रहे हैं। तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखेगा और बेबी को ना ढेर सारा आशीर्वाद दीजिएगा। तो सभी लोगों का एक बार फिर से दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। मतलब बार बार thank you बोल रही हूँ ना, अच्छा लग रहा है उतने सारे कमेंट पढ़ के। और मतलब कमेंट में भी baby boy, baby girl, baby girl, baby boy ऐसे हो रहा है। और काफ़ी सारे ब्लॉगरों ने तो ना आगे से थंबनेल और टाइटल में हिन्नू का क्या हो रखा है, बेबी बॉय या बेबी गर्ल लिखा है। और मैं सोच रही हूँ इनको कैसे पता चला, मैं उनकी वीडियो देख रही हूँ लेकिन अंदर वहाँ पता नहीं चल रखा है। सभी लोग कन्फ्यूजन में है, तो इस कन्फ्यूजन को दूर करते हैं और ये कन्फ्यूजन दूर करेंगी मम्मी। तो मम्मी आप लोगों को बताएगी हमारे घर में ना बेबी बॉय हुआ है या बेबी गर्ल हुई है करके। तो मम्मी बताओ आप कितने खुश हो?
बहुत खुश हूँ, हमारे घर में लक्ष्मी आई है।
लक्ष्मी आई है।
हाँ, लक्ष्मी आई है।
तो हमारे घर में आई है नन्ही परी यानी कि बेबी गर्ल। तो आप लोगों ने मेरी वीडियो में देखा होगा, मम्मी को भी इस बार ना लक्ष्मी चाहिए थी और मेरे मिस्टर जी को भी ना बेबी गर्ल चाहिए थी। तो भगवान जी ने ना मम्मी और मिस्टर जी की सुन ली और इन्हें ना लक्ष्मी माता दे दी। मतलब लक्ष्मी माता का रूप हमारे घर में आ रखा है और हम लोग ना काफ़ी ज़्यादा खुश हैं बेबी गर्ल के आने से। और देवरानी जी लोग भी ना बहुत ज़्यादा खुश हैं। मतलब हमारे घर में ना बेबी बॉय तो हो गया था और इस टाइम ना बेबी गर्ल की शौक लगी थी, मतलब सब कुछ बेटी चाहिए थी, मतलब फ्रॉक वगैरह देख के ना शौक लगता है। और देवरानी जी भी काफ़ी ज़्यादा खुश है बेबी गर्ल आई है करके। और मम्मी पापा सभी लोग फैमिली में काफ़ी ज़्यादा खुश हैं। और स्पेशली तो भैया भी, भैया बोल रहे थे वो चाचू वाली होगी बोल रहे थे ना, तो अभी पता नहीं क्या कि कौन सी वाली होती है, मम्मी पापा दादा दादी, वो तो बाद में ही पता चलेगा। और जब ये वीडियो देखेगी ना ये भी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाएगी क्योंकि हम इसकी मेमोरीज ना सेव कर रहे हैं। लेकिन इस टाइम पे मैं ज़्यादा वीडियो तो नहीं बना पा रही हूँ क्योंकि रूम पर ही है और रूम पर मैं आप लोगों को क्या दिखाऊँ, और बेबी के साथ ही ना आजकल पूरा टाइम स्पेंड हो रहा है, इसलिए मैं ज़्यादा वीडियो नहीं बना पा रही हूँ। तो आप लोग प्लीज़ मुझसे दूर मत होइएगा, मेरे साथ ना ऐसे ही बने रहेगा। और काफ़ी लोग उतना ना कन्फ्यूज भी है कि बेबी का बर्थडे कौन सा दिन है करके, मतलब बेबी किस दिन पैदा हुई करके। तो हमारी बेबी ना सत्ताईस जनवरी को पैदा हुई, जिस दिन मेरी सिस्टर का बर्थडे था। आप लोगों ने वीडियो में देखा होगा, अब जैसे मैंने बीस जनवरी को मेरा था और दो फरवरी को मिस्टर जी का है। जब ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर हो रही है तो मिस्टर जी का बर्थडे है आज। और ये किसकी जैसी दिखती है या कैसी है वो तो आपको ना आने वाले वीडियो में पता चलते रहेगा, क्योंकि अभी बेबी ना फेस मतलब चेंज होते रहता है बेबी का, तो कुछ समझ में नहीं आता है। वैसे मम्मी किसकी जैसी लगती है?
तेरे जैसी लगती है।
मेरी जैसी लगती है।
हम्म।
देखा, मेरे जैसी लगती है हिंदू टू। <laughs> और हॉस्पिटल में ना जितने भी लोग हैं ना सब ऐसे बोलते हैं हिंदू टू कैसी है, हिंदू टू, हिंदू टू, मतलब इसका नाम ना हिंदू टू रख दिया था वहाँ पर, नामकरण होने से पहले इसको सब हिंदू टू बोल रहे हैं, हिंदू की टू कॉपी बोल रहे हैं।
बाकी अब आप लोगों को आगे को वीडियो में देखने को मिल ही जाएगा ये किसकी जैसी दिखती है, तो आप लोग भी कमेंट करके ना तब बताना। और कुछ लोगों ने तो ना गुब्बारों को देख के ही ना कमेंट करना स्टार्ट कर दिया था, पिंक कलर के गुब्बारे लगाए हैं, इसका मतलब बेबी गर्ल आई है करके। और उन्हीं लोगों में काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट का रिप्लाई किया था कि नहीं बेबी बॉय भी हो सकता है करके, क्योंकि ब्लू कलर का वेलकम लगाया था ना, मतलब काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज थे। तो होप करती हूँ कि आपका कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा। हमारे घर में बेबी गर्ल आई है, नन्ही परी सोनी बेटी आ रखी है, तो हम लोग काफ़ी ज़्यादा खुश है। कहाँ देखा है, इधर को देख ले है, इधर को देख ले है मम्मा ये। चलिए जी इस वीडियो को भी इतना ही रखते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे तो इस वीडियो में मैंने ज़्यादा कुछ बनाया नहीं है, मतलब आप लोग कंफ्यूज में थे ना, तो कंफ्यूजन दूर करने के लिए ये वीडियो बना रखी है। और जल्दी हम लोग अपने बेबी का फेस भी रिवील कर देंगे। आप लोगों को हम लोग ना ज़्यादा वेट नहीं करेंगे। हमारे वहाँ ना कुछ रिवाज होती है कि नामकरण तक या थोड़े दिनों तक हम लोग ना बेबी का फेस नहीं दिखा सकते, इसलिए ना मैं ये रिवाज मान रही हूँ। बाकी जैसे ही नामकरण हो जाएगा ना, फिर उसके बाद ना आपको बेबी का फेस भी दिखा देंगे। तब तक आप लोग वेट कीजिए और हमारे साथ ऐसे ही बने रहेगा। वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मैं हिनू मिलती हूँ आपको जल्द एक नए वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें और अपना ख्याल रखें। जय देवभूमि, जय उत्तराखण्ड, बाय बाय।